तरफ लगातार बढ़ रही गर्मी राजस्तान के लोगों के लिए अब आफ़त बन चुकी है शानिवार को राजस्तान के जैसलमेर का शेहर फलोरी सबसे गर्म रहा है वहाँ का तापमान 50 डिग्री सेलसिय दर्श किया गया केवल शनिवार को ही राजस्तान में भीशन गर्मी की वज़़ से चार लोगों की मौत हो चुकी है जिसके बाद राजस्तान में गर्मी से मरने वालों की संख्या 18 पर पहुँच गई है मौसम विभाग ने राजस्तान गुजरात के साथ साथ उत्तर भारत के कई ऐसे राज्ये हैं जिनके लिए अलर्ट भी जारी कर दिया है तो ये बड़ी ख़बर आपको बता रहे हाला कि हर साल राजस्तान में यही देखने को मिलता है गर्मी इतनी जादा हो जाती है कि कई लोगों की मौत की ख़बर सामने आती है इस बार भी ऐसा ही हुआ अभी तक का ये आंकड़ा बताया जा रहा है 18 पहुच गया है और सिर्फ राजस्तान ही नहीं गुजरात में भी भीशन गर्मी का कहर लगातार जारी है शनिवार को एमदाबाद के शारदा बेन अस्पताल में हीट स्टोक की शिकायत पर भर्ती कराये गए दो नवजातों की मौत हो गई है इससे एक दिन पहले भी इसी अस्पताल में लू लगने से दो लोगों की मौत हो गई थी पिछले चार दिनों की बात करें तो एमदाबाद के अस्पतालों में हीट स्टोक की शिकायत के 175 से ज्यादा मरीज भर्ती किये गए मौसम विभाग के मुताबिक पिछले तीन दिनों से एमदाबाद गर्मी के रेड अलर्ट पर है जबकि राज्जे के कहीं जिलों के लिए गर्मी का ओरेंज अलर्ट जारी किया गया है और इधर बिहार के पूर्णिया में सबसे बड़े सिनेमा हॉल के रूप में प्रसिद इमारत को श्चानिवार को जमीदोस कर दिया झालर और अजा ख़र से जिलोंकरी के बेहर प्रस्चानिवा अलर्मी का यिज़ बिएल को ज Cle país जी से गलत जूर आब आह में झालर्ट इभ पारेंज Chief